नमस्कार, मैं प्रिया। आज है इक्कीस मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Pmch में ऑक्सीजन घोटाले की जांच के लिए तीन कमेटियां गठित। सीबीएसई ने जारी किया अपना कॉल सेंटर नंबर। बारिश के बाद अब बाजार में आने के लिए बेताब हुई muzaffarpur की लीची। तीसरी लहर को लेकर तैयारियों में जुटी सरकार। श्रीलंका दौरे पर जाने वाली भारतीय टीम के कोच होंगे राहुल द्रविड़। अब चले बढ़ते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में Corona के मिले 6000 से कम मामले। Bihar में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में कोविड 19 के 5871 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या चौवन हजार चार सौ छह पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो Araria में एक सौ उनहत्तर, Araval में इकसठ, Aurangabad में नवासी, Banka में एक सौ बत्तीस, Begusarai में दो सौ उनचास, भागलपुर में एक सौ सैंतीस, भोजपुर में पैंतालीस, बक्सर में अड़तालीस, दरभंगा में एक सौ पैंतालीस, east Champaran में एक सौ बानवे, Gaya में दो सौ बत्तीस, गोपालगंज में एक सौ उनचालीस, jamui में पचपन, jehanabad में तेईस, kaimur में नौ, katihar में एक सौ पैंतीस, khagaria में चौवन, Kishanganj में एक सौ बीस, lakhisarai में साठ, madhepura में एक सौ चार, madhubani में एक सौ उनचालीस, मुंगेर में एक सौ चौरासी, muzaffarpur में दो सौ छप्पन, nalanda में दो सौ सत्रह, nawada में चालीस, Patna में बारह सौ इक्यासी, purnea में एक सौ बयासी, rohtas में पैंतालीस, saharsa में एक सौ सात, samastipur में दो सौ अंठावन, saran में एक सौ पच्चीस, Sheikhpura में चौदह, sheohar में एक सौ अट्ठाईस, sitamarhi में चौहत्तर, siwan में इक्यानवे, supaul में एक सौ इक्यानवे, vaishali में एक सौ तीन, West Champaran में पंचानवे मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही तैंतालीस ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। वहीं Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर निन्यानवे सौ सतहत्तर मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में एक लाख चालीस हजार सत्तर सैंपल की जांच भी की गई है। Bihar में अब इस दिन पहुंचेगा मानसून। Bihar में अब मानसून की एंट्री होने वाली है। हालांकि अरब सागर में आए ताउते तूफान का असर बीते दो दिनों से Bihar में देखने को मिल रहा है, जिसके बाद अब Bihar वासियों को मानसून का इंतजार है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार भारत में मानसून की शुरुआत केरल से होगी। इकतीस मई या एक जून से मानसून के शुरू होने का पूर्वानुमान है। वहीं मौसम वैज्ञानिकों ने बताया कि Bihar में मानसून कब तक आएगा, इसकी सटीक जानकारी फिलहाल जारी नहीं की गई है और यह पूर्वानुमान इकतीस मई या फिर एक जून को लगाया जा सकेगा। साथ ही उन्होंने बताया कि प्री मानसून में अब तक लगभग इक्कीस प्रतिशत अधिक बारिश दर्ज की गई है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो पिछले दो या तीन वर्षों में सामान्य तौर पर मानसून Bihar में दस से बारह जून के आसपास एंट्री करता है। सरकारी मेडिकल कॉलेज से पीजी उत्तीर्ण छात्रों की होगी बहाली। कोविड 19 के इस माहौल में Bihar में डॉक्टरों की कमी सबसे ज्यादा देखी गई है। एक कारण है कि डॉक्टरों की संख्या बढ़ाने का Bihar में काम हो रहा है। इसी बीच Bihar में सरकारी मेडिकल कॉलेज से पास पीजी अभ्यर्थियों की बहाली करने का फैसला लिया गया है, जिसकी जानकारी Bihar के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने की है। जिसके तहत ईटीवी भारत से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि राज्य के स्वास्थ्य क्षेत्र में मानव बल बढ़ाने के लिए सरकार प्रयत्नशील है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा राज्य के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालय से पीजी डिप्लोमाधारी छात्रों से करार के तहत तीन वर्षीय अनिवार्य सेवा के लिए कुल उन्नीस सौ पंचानवे फ्लोटिंग पदों के सृजन की स्वीकृति देकर अग्रेतर कार्रवाई की जा रही है।
Bihar के पूर्व राज्यपाल जगन्नाथ पहाड़िया के गुजर जाने पर राजकीय शोक। Bihar के पूर्व राज्यपाल जगन्नाथ पहाड़िया ने दुनिया को अलविदा कह दिया है, जिसके बाद Bihar सरकार की तरफ से एक दिवसीय राजकीय शोक की घोषणा कर दी गई। इसके साथ ही Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री एवं Bihar के पूर्व राज्यपाल जगन्नाथ पहाड़िया के निधन पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने अपने शोक संवेदना में कहा कि जगन्नाथ पहाड़िया एक प्रख्यात राजनेता थे। वो तीन मार्च उन्नीस सौ नवासी से दो फरवरी उन्नीस सौ नब्बे तक Bihar के राज्यपाल रहे थे। पहाड़िया जी बेहद मृदुभाषी, मिलनसार एवं लोगों के बीच काफी लोकप्रिय थे। उन्होंने लंबे समय तक मुख्यमंत्री, राज्यपाल एवं केंद्रीय मंत्री के रूप में देश की सेवा की थी। Bihar में नौकरी के नाम पर हुई ऑनलाइन ठगी। Bihar में नौकरी की कमी की शिकायत वैसे ही देखने को मिलती है। इसमें भी ठगबाजों ने नौकरी के नाम पर अभ्यर्थियों के मन में उम्मीद जगा दी है। मिली जानकारी के अनुसार Bihar स्वास्थ्य सेवा की तरफ से निकाली गई लगभग चार हजार पदों के लिए रिक्तियां पूरी तरीके से फेक थी। राज्य स्वास्थ्य समिति के नाम पर ठगों ने सात कैटेगरी में स्वास्थ्यकर्मियों के करीब चार हजार पदों पर नियुक्ति का फर्जी विज्ञापन निकाला था। साथ ही पंद्रह मई से शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन मंगवाना शुरू कर दिया था। अंतिम तारीख उनतीस मई है। इसके लिए सामान्य वर्ग के पुरुष आवेदक से सात सौ रुपए और महिला से तीन सौ पचास रुपए आवेदन शुल्क मांगे जा रहे थे। इतना ही नहीं, ठगबाजों ने Bihar स्टेट हेल्थ से मिलता जुलता फेक वेबसाइट बना डाला था। इस पर संज्ञान लेते हुए स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से मंगल पांडे ने एफआईआर कर ठगों पर कार्रवाई करने की बात कही है। ईएसआईसी अस्पताल में कोरोना के इलाज के लिए सेना और Bihar सरकार में बनी सहमति। सेना और Bihar सरकार ने ईएसआईसी अस्पताल में कोविड 19 के इलाज के लिए एक मत पर अपनी राय दे दी है, जिसके तहत ही 22 मई से यहां कोरोना मरीजों का 350 बेडों पर इलाज शुरू हो जाएगा। आपको बता दें, group commander lieutenant general S Mohan और राज्य सरकार के नोडल अधिकारी अशोक तिवारी सहित अधिकारियों की एक बैठक संपन्न हुई, जिसमें सेना की टीम जो पूर्व से छिहत्तर बेड पर अपनी सेवा दे रही थी, उन लोगों ने आपसी समीक्षा के बाद बाईस मई से उसे बढ़ाकर दो सौ तक करने पर सहमति दिखाई। उनके इस निर्णय के बाद अब पाँच सौ बेड वाले इस अस्पताल में कोविड मरीजों के लिए तीन सौ पचास बेड हो जाएंगे। Pmch में ऑक्सीजन घोटाले की जांच के लिए तीन कमेटियां गठित। कोविड 19 के माहौल में अस्पतालों में ऑक्सीजन घोटाले की खबरें लगातार सामने आती रही है। इसी क्रम में Pmch में भी हाल ही में ऑक्सीजन घोटाले की खबर सामने आई थी, जिसके बाद Patna High Court में लगातार इस मामले को लेकर सुनवाई चल रही थी। वहीं इस पूरे मामले को लेकर अब तीन कमेटी का गठन किया गया है, जिसके बाद कोर्ट ने हर पंद्रह दिन पर कमेटियों की रिपोर्ट देने का आदेश जारी किया है। इस मामले पर अगली सुनवाई पच्चीस मई को होगी। इसके साथ ही अस्पताल प्रशासन ने यह आश्वासन दिया है कि भविष्य में ऑक्सीजन आपूर्ति से संबंधित कोई शिकायत नहीं मिलेगी। वहीं Patna High Court की तरफ से बनाई गई कमेटी में doctor Vinod Kumar Kashyap, doctor Abhishek Basuki, doctor Umashankar Singh, doctor Ashok Kumar Jha, doctor Vinita Sinha, doctor Ashok Kumar Jha, doctor M Sarfaraz का नाम शामिल किया गया है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे कावेरी झा की। कावेरी झा का जन्म Bihar के दरभंगा जिले में आज ही के दिन हुआ था। उनके परिवार को कई बार अपना ठिकाना बदलना पड़ा था क्योंकि उनके पिता एक भारतीय सरकारी कर्मचारी हैं। उन्होंने दो हज़ार पाँच में मिस इंडिया प्रतियोगिता में सुश्री व्यक्तित्व पुरस्कार जीता। पुरस्कार जीतने के बाद उन्होंने मॉडलिंग शुरू कर दी और कुछ संगीत वीडियो में भी दिखाई दी। उन्होंने साजिद खान के साथ एक टीवी शो में भी मेजबानी की। प्रियदर्शन की भूल भुलैया दो हज़ार सात में एक छोटी भूमिका में दिखाई देने के बाद उन्होंने स्क्रीन पर शाइनी आहूजा की पत्नी की भूमिका निभाते हुए हाईजैक दो में अपनी हिंदी फिल्म की शुरुआत की। इसके बाद उन्होंने कुछ अभिनय भी किया हिंदी फिल्में, लेकिन यह तेलुगु फिल्में थी जहां वो बाद में 2008 में नागाराम के साथ श्रीकांतों के साथ अपनी शुरुआत करने के लिए आगे बढ़ी थी। Patna High Court ने 11 जिलों में बनाए नए जज। Patna High Court ने बीते दिन न्यायिक पदों में बड़ा बदलाव किया है, जिसके तहत Patna High Court ने राज्य के 11 जिलों में नए जिला और सत्र न्यायाधीश की पदस्थापना की अधिसूचना को जारी कर दिया है, जिसके तहत जितेंद्र कुमार को Gaya का न्यायाधीश, मनोज कुमार सिन्हा को muzaffarpur का न्यायाधीश, कृष्णा मुरारी शरण को Aurangabad का जिला न्यायाधीश, शिव गोपाल मिश्र को भागलपुर जिले का न्यायाधीश, चंद्र प्रकाश सिंह को vaishali का जिला जज बनाया गया है। इसी क्रम में छह जिलों के परिवार न्यायालय के प्रधान न्यायाधीशों में अशोक कुमार पांडे को मुंगेर जिले का न्यायाधीश, अजीत कुमार सिन्हा को siwan का, अजय कुमार श्रीवास्तव को lakhisarai का, रामबाबू त्रिपाठी को Banka का, कमरूल होदा को jehanabad का और राजीव रंजन को katihar का जिला और सत्र न्यायाधीश बनाया गया है। सीबीएसई ने जारी किया अपना कॉल सेंटर। सीबीएसई ने अपना कॉल सेंटर जारी कर दिया है, जहां स्टूडेंट की समस्याओं का समाधान एक कॉल पर हो जाएगा। यहां टीचर और स्टूडेंट के साथ गार्जियन भी फोन कर सकते हैं। सीबीएसई के केंद्रीय कॉल सेंटर से छात्रों के साथ टीचर और गार्जियन को भी काफी राहत होगी, जिसके तहत सेंट्रलाइज्ड कॉल सेंटर नौ तीन एक एक चार एक सात पांच छह चार और Patna रीजन का नंबर शून्य छह एक दो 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 नौ पांच शून्य चार आठ, शून्य छः एक दो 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 नौ पाँच शून्य शून्य आठ, आठ दो पाँच दो तीन शून्य दो दो शून्य सात नंबर जारी किया गया है, जिस पर कॉल करके छात्र और अभिभावक दोनों मदद ले सकते हैं। इसके साथ ही छात्र सामान्य जानकारी के लिए दो दो पाँच शून्य नौ दो पाँच छह या फिर दो दो पाँच शून्य नौ दो पाँच सात और शिकायत के लिए दो दो पाँच दो आठ दो पाँच आठ, वहीं परीक्षा के लिए दो दो पाँच एक सात दो पाँच शून्य या फिर दो दो चार दो शून्य चार शून्य शून्य नंबर पर कॉल कर सकते हैं। Bihar के नौ अनुमंडलों में बनेंगे एक हजार बंदी क्षमता वाले कारा भवन। गृह विभाग की तरफ से जारी किए गए आदेश के अनुसार राज्य के नौ अनुमंडल में एक हजार बंदी क्षमता वाले कारा भवन का निर्माण कराया जाएगा। इसके लिए हाईकोर्ट की तरफ से निर्देश दिया जा चुका है, जिसके तहत ही कोर्ट के निर्देश के आलोक में विभिन्न जिलों के राजगीर, रजौली, मढ़ौरा, महाराजगंज, हथुआ, चकिया, पकड़ी दयाल, महनार, सिमरी बख्तियारपुर अनुमंडल में नए कारा भवन का निर्माण कराया जाएगा। इसके साथ ही विशेषज्ञ चिकित्सक की नियुक्ति संविदा पर की गई है, जिसके तहत छह जेलों मंडल कारा samastipur, उपकारा दानापुर, उपकारा दलसिंहसराय, उपकारा विक्रमगंज, मंडल कारा khagaria में सामान्य चिकित्सक और फुलवारी शरीफ शिविर मंडल कारा में विशेषज्ञ चिकित्सकों की नियुक्ति की गई है। बारिश के बाद अब बाजार में आने के लिए बेताब हुई muzaffarpur की लीची। बीते दो दिनों में हुई बारिश के बाद muzaffarpur की लीची अब बाजार में आने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो गई है। जानकारों की माने तो शाही लीची के लिए यह बारिश वरदान बनकर आई है। बताया जा रहा है कि हल्की बारिश होने की वजह से अब लीची की मिठास बढ़ जाएगी। वहीं लीची किसानों का कहना है कि इस बार लीची मई के तीसरे हफ्ते से बाजार में तैयार होकर उतरने लगेगी। किसानों की माने तो इस बार लीची की फसल देर से बाजार में आ रही है। आपको बता दें, muzaffarpur की लीची कारोबारी नब्बे से सौ रुपए किलो के दर से किसान की किसान से खरीद करते हैं।
कोविड संक्रमित शव बहाए जाने पर प्राधिकरण दिखी गंभीर। उत्तर प्रदेश से शवों को गंगा नदी में बहाए जाने की खबरें लगातार सामने आ रही थी। वहीं अब कोविड संक्रमित शव बहाए जाने पर प्राधिकरण गंभीर नजर आ रहा है, जिसके तहत गंगा नदी में कोरोना संक्रमित शव बहाए जाने पर केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय, केंद्रीय एवं Bihar राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और उनके सहयोगी संगठन सतर्क है। खबरों की माने तो केंद्र चाहता है कि कोरोना संक्रमित शवों का गंगा जल की गुणवत्ता पर असर जानने के लिए विशेष प्रोटोकॉल तय करके सैंपलिंग कराई जाए। सैंपलिंग की कवायद शुरू करने पर अनौपचारिक सहमति बन चुकी है। इसके साथ ही लोगों से अपील की गई है कि किसी भी हाल में गंगा में शवों को प्रवाहित नहीं किया जाए। एडीजी ने सख्ती से लॉकडाउन का पालन करने का जारी किया आदेश। एडीजी ने Bihar में लॉकडाउन का सख्ती से पालन करवाने का आदेश जारी कर दिया है, क्योंकि लगातार लॉकडाउन के माहौल में हमलों की संख्या बढ़ती जा रही है, जिसके बाद पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र कुमार ने यह भी स्वीकार किया है कि Bihar पुलिस पर लगातार कोरोना एनफोर्समेंट करवाने में लगी पुलिसकर्मियों पर हमले किए जा रहे हैं। ऐसे में उन्होंने कहा कि लोगों को पुलिस की मदद करनी चाहिए, न कि उन पर हमला करना चाहिए। पुलिस मुख्यालय के एडीजी ने बताया कि राज्य सरकार द्वारा जारी लॉकडाउन के नियमों का पालन कर हर हालत में करवाया जाएगा। इस दौरान पुलिस को पूरी छूट दी गई है। हाल ही में पिछले दो दिनों पहले Gaya में पुलिस वालों पर हमले का मामला सामने आया था। तीसरी लहर को लेकर तैयारियों में जुटी सरकार। Bihar में संभावित कोविड 19 की तीसरी लहर को देखते हुए सरकार तैयारियों में जुट गई है, जिसके तहत अस्पतालों में बच्चे मरीजों के लिए खास तैयारी करने की योजना बनाई गई है। स्वास्थ्य विभाग का मानना है कि अस्पतालों में 14 साल के बच्चों का इलाज के लिए पूरी तैयारी करने की योजना बनाई जा रही है। जिन अस्पतालों में बच्चों के लिए वार्ड नहीं है, वहां बच्चों के वार्ड बनाने पर विचार किया जा रहा है। सूत्रों का कहना है कि इसके लिए अस्पतालों में बेड के साथ साथ आईसीयू और वेंटिलेटर की सुविधा भी बढ़ानी होगी। राज्य के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत बताते हैं कि कोरोना के संभावित खतरे को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग तैयारी कर रहा है। हर स्तर पर संक्रमण को नियंत्रित करने और इलाज की सुविधाएं बढ़ाने के उपाय किए जाएंगे। अब घर बैठे बैठे होगा कोरोना टेस्ट। अब घर बैठे बैठे ही कोरोना की टेस्ट होने वाली है, क्योंकि आईसीएमआर ने कोविड 19 के लिए होम बेस्ड टेस्टिंग किट को मंजूरी दे दी है, जो कि एक home rapid antigen testing kit है। हालांकि यह टेस्टिंग किट तुरंत बाजार में उपलब्ध नहीं होगी, इसे व्यापक रूप से उपलब्ध होने में कुछ समय लगेगा। आपको बता दें कि आईसीएमआर के कोविड 19 के लिए होम बेस्ड टेस्टिंग किट को मंजूरी देने के बाद अब कोरोना की जांच करना बहुत आसान होगा। फिलहाल भारत में केवल एक कंपनी को इसकी मंजूरी दे दी गई है, जिसका नाम की मायालैब डिस्कवरी सॉल्यूशंस लिमिटेड है। Home testing mobile app Google Play Store और एप्पल स्टोर में उपलब्ध है। पुणे सीएसटी से चलने वाली 10 स्पेशल ट्रेनों के परिचालन अवधि में हुआ विस्तार। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, पुणे और छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल से दानापुर दरभंगा भागलपुर के बीच चलाई जा रही 10 स्पेशल ट्रेनों के परिचालन अवधि में वृद्धि कर दी गई है। शून्य एक तीन तीन एक पुणे दानापुर स्पेशल ट्रेन इक्कीस, चौबीस, अट्ठाईस और इकतीस मई को पुणे से दानापुर के लिए प्रस्थान करेगी। शून्य एक तीन तीन दो दानापुर पुणे स्पेशल ट्रेन बाईस, पच्चीस और उनतीस मई एवं एक जून को दानापुर से पुणे के लिए प्रस्थान करेगी। शून्य एक तीन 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 पुणे दरभंगा स्पेशल ट्रेन सत्ताईस मई को पुणे से दरभंगा के लिए प्रस्थान करेगी। शून्य एक तीन तीन चार दरभंगा पुणे स्पेशल ट्रेन उनतीस मई को दरभंगा से पुणे के लिए प्रस्थान करेगी। शून्य एक तीन तीन पांच पुणे भागलपुर स्पेशल ट्रेन तेईस एवं तीस मई को शून्य एक तीन तीन छः भागलपुर पुणे स्पेशल ट्रेन पच्चीस मई और एक जून को शून्य एक तीन छः एक Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal Danapur special train सत्ताईस मई को शून्य एक तीन छः दो Danapur Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal special train अट्ठाईस मई शून्य एक तीन छः तीन Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal Darbhanga special train पच्चीस मई को प्रस्थान करेगी। मछली पालन वाले तालाबों का होगा इंश्योरेंस। Bihar सरकार मानसून और उसके बाद आने वाली बाढ़ को देखते हुए मछली पालकों को राहत कैसे पहुंचे, विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। मानसून और उसके बाद आने वाली बाढ़ को देखते हुए मछली पालकों को राहत कैसे पहुंचे, विभाग इसकी तैयारी में जुट गया है। सरकार की तरफ से सर, सरकार राज्य की सरकार केंद्र सरकार के एसओपी के तहत बड़ी राहत देने की तैयारी कर रही है। बाढ़ की वजह से अगर किसी मछली पालक या मछली मारने वाले मछुआरों का जाल, नाव या डेंगी का नुकसान होता है तो उसे आपदा के तहत मानकर एक निश्चित राशि Bihar सरकार के आपदा विभाग की तरफ से दी जाएगी। विशेष वायु यान से स्वास्थ्य उपकरण पहुंचा Patna. Bihar में कोरोना के मामलों को देखते हुए उपकरण मुहैया करवाए जा रहे हैं। इस बाबत मंत्री मंगल पांडेय ने कहा है कि कोरोना मरीजों के बेहतर उपचार के लिए केंद्र सरकार द्वारा लगातार स्वास्थ्य उपकरण मुहैया करवाए जा रहे हैं। भारतीय वायुसेना ने विशेष विमान से पचासी ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, सात हजार नौ सौ ऑक्सीजन नेजल ट्यूब, नौ सौ ऑक्सीजन मास्क, सात सौ पचास ह्यूमिडिफायर और तीस ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर Patna पहुंच चुका है। इससे कोरोना मरीजों को बेहतर उपचार में सहयोग मिलेगा। उक्त उपकरणों को शीघ्र ही राज्य के विभिन्न अस्पतालों में भेजा जाएगा ताकि स्वास्थ्य सुविधाओं का विस्तार हो सके। तेज प्रताप यादव ने कोविड कोष में दिए दो करोड़ रुपए। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने कोविड कोष में दो करोड़ रुपए का दान दिया है, जिसको लेकर उन्होंने खुद ही ट्वीट जारी किया है, जहां उन्होंने लिखा कि अपने विधानसभा क्षेत्र हसनपुर में जीवन रक्षक स्वास्थ्य उपकरण खरीदने के लिए दो करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। वित्तीय वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस में मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना के अंतर्गत विधायकों को आवंटित राशि में से दो करोड़ रुपए राज्य सरकार के निर्णय अनुसार स्वास्थ्य विभाग Bihar Patna द्वारा गठित कोविड कोष में आवंटित किया गया है। उक्त दो करोड़ की राशि से कोविड मरीज की समुचित चिकित्सा के लिए मेरे विधानसभा क्षेत्र के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हसनपुर, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बिथान और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सिंधिया में जीवन रक्षक चिकित्सा उपकरण नियमानुसार क्रय कर अतिशीघ्र आपूर्ति की जाए। जदयू ने राजद परिवार के दिमाग में गोबर होने की कही बात। राजद परिवार को लेकर जदयू ने अपनी नाराजगी जाहिर की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, राजनीति के बीच सुशील कुमार मोदी की तरफ से तेजस्वी यादव के सरकारी आवास में सेवा केंद्र खोलने को लेकर दिए गए बयान के बाद राजद की तरफ से काफी कुछ बुरा भला कहा गया था, जिसके बाद ही अब जदयू ने भी अपना बयान जारी किया है। नीरज कुमार ने ट्वीट कर लिखा कि उम्र भर जनाब भूल करते रहे, गोबर घुसा था दिमाग में और हाथ साफ करते रहे। माना उम्र के पड़ाव पर बहुत कुछ कंट्रोल नहीं होता, बहुत कुछ ना सही मगर लहजे पर लगाम जरूर होता। वो सुशील है दिल से और दिमाग से भी, मगर गुस्ताख नक्षत्र नाम का दुर्भाव देखिए कि बेअदबी को भी शर्म आती है।
तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar को राजनीति नहीं करने की दी नसीहत। जहां एक तरफ सरकार इस बात का इल्जाम लगाती रही है कि आपदा के समय में राजद सिर्फ आरोप लगाने की राजनीति करता है, वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी यादव ने मदद का हाथ आगे बढ़ाया है, जिसके तहत तेजस्वी यादव ने अपने सरकारी आवास में सेवा केंद्र की शुरुआत की है। वहीं सेवा केंद्र को लेकर तेजस्वी यादव ने सरकार को एक बार फिर से आड़े हाथ लिया है, जिसके तहत उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि Bihar में अस्पतालों के हाल जर्जर है, कई अस्पतालों में मरीज फर्श पर है, वहां दरी तक बिछाई नहीं गई है। मुख्यमंत्री दो हज़ार छह से अस्पतालों का निर्माण करा रहे हैं। इन अस्पतालों में मरीजों का इलाज नहीं होता है, बल्कि इनमें कुत्ते सोए रहते हैं। साथ ही विपक्ष के सहयोग करने की बात पर उन्होंने कहा कि सरकार को हमारी भाषा समझ नहीं आती, सरकार कौन सी भाषा समझती है ये समझ नहीं आ रही। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से महत्वपूर्ण मानी जाती है। भारत के प्रसिद्ध व्यंग रचनाकार शरद जोशी का जन्म उन्नीस सौ इकतीस में आज के दिन हुआ। भारतीय अभिनेता मोहनलाल विश्वनाथ नायर का जन्म उन्नीस सौ साठ में आज के दिन हुआ था। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के पुत्र और भारत के नौवें प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने आज के दिन उन्नीस सौ इक्यानवे में दुनिया को अलविदा कहा था। उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन मनीला में संपन्न तैंतालीसवें मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में खिताब से नवाजी गई थी। श्रीलंका दौरे जाने वाली भारतीय टीम के कोच होंगे राहुल द्रविड़। राहुल द्रविड़ ने श्रीलंका दौरे पर जाने वाली भारतीय टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ श्रीलंका दौरे पर जाने वाली भारतीय टीम के मुख्य कोच होने वाले हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, रवि शास्त्री के इंग्लैंड दौरे में व्यस्त होने के कारण सीमित ओवरों की सीरीज के लिए राहुल द्रविड़ का नाम काफी पहले से चर्चा में था। अब एक बीसीसीआई अधिकारी ने समाचार एजेंसी एएनआई को इस बात की पुष्टि कर दी है, जिसके तहत बीसीसीआई अधिकारी ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि टीम इंडिया का कोचिंग स्टाफ यूके में होगा और यह सबसे अच्छा होगा कि एक युवा टीम को राहुल द्रविड़ की कोचिंग में भेजा जाए, चूंकि द्रविड़ ने इसमें से लगभग सभी इंडिया ए के खिलाड़ियों के साथ काम किया है। अब फोन से टीबी जैसी इन दो सौ अट्ठासी गंभीर बीमारियों का लगा सकेंगे पता। गूगल की तरफ से एक खास तरह का एआई टूल डेवलप किया जा रहा है जो कि टीबी जैसी गंभीर बीमारियों को पहचानने में सक्षम होगा, जिसके तहत गूगल आने वाले दिनों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से शरीर की स्किन से जुड़ी कुछ बीमारियों की पहचान कर पाएगा। गूगल के बयान के मुताबिक एआई हेल्थ टूल दो सौ अट्ठासी तरह के स्किन से जुड़ी बीमारियों को पहचानने में सक्षम है। एआई टूल स्किन की कंडीशन के आधार पर बताएगा कि आखिर कौन सी बीमारी हो सकती है। इसके लिए यूजर को घर से बाहर जाने की जरूरत नहीं होगी। गूगल के मुताबिक एआई बेस्ड हेल्थ टूल का इस्तेमाल करने के लिए यूजर को अपने फोन का कैमरा इस्तेमाल करना होगा। यूजर को फोन के कैमरे को अपनी स्किन की तरफ पॉइंट करना होगा। स्किन की तरफ पॉइंट करते हुए यूजर को तीन अलग अलग एंगल से तस्वीर क्लिक करनी होगी। इसके बाद गूगल का एआई हेल्थ टूल इन तीनों तस्वीर की जांच करेगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है साहिल कुमार, विकास यादव, विजय कुमार, दीपक कुमार, अनूप कुमार, सौरभ कुमार गोस्वामी, वीडियो नवीन कुमार, रवि रंजन कुमार, राजेश कुमार, रंजन गौतम कुमार, पंकज कुमार, सोमनाथ कुमार, बिट्टू कुमार, अशफाक राज, मुन्ना पंडित, शशिकांत कुमार, सौरभ कुमार, रेखा रॉय, सुनील कुमार, कुणाल कुमार गोविंद गौतम। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार छात्रों की समस्याओं के निदान के लिए सीबीएसई की तरफ से जारी किया गया कॉल सेंटर नंबर मददगार साबित होगा या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।